मैत्री त्रिपाठी और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, Uttar Pradesh विधानसभा की सुरक्षा में बड़ी चूक सामने आई है। विधानसभा में PETN नाम का शक्तिशाली विस्फोटक मिला है। बारह जुलाई को नेता विपक्ष की सीट के पास सफेद पाउडर मिला था। फोरेंसिक जांच में इसके विस्फोटक होने की पुष्टि हो गई है। ऐसे में बड़ा सवाल उठता है कि यह विस्फोटक विधानसभा के अंदर कैसे पहुंच गया? क्या ये किसी की बहुत बड़ी साजिश थी? सीएम योगी ने सुरक्षा पर बैठक बुलाई है, तो थोड़ी देर में ये शुरू हो जाएगी और इस पर बातचीत होगी, चर्चा होगी। लेकिन ये बड़ी चौंकाने वाली खबर कि आखिर PETN नाम का ये विस्फोटक विधानसभा के अंदर कैसे पहुंच गया। आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं कि PETN क्या होता है। बेहद ही शक्तिशाली विस्फोटक इसको कहा जाता है। डॉग स्क्वाड भी इसे नहीं सूंघ सकता। अमूमन डॉग स्क्वाड लगाया जाता है विस्फोटक की पहचान करने के लिए, लेकिन वो इसको डिटेक्ट नहीं कर सकते। मेटल डिटेक्टर और खोजी कुत्ते इसे पकड़ नहीं सकते। बहुत कम मात्रा में ब, बड़ा विस्फोट इससे किया जा सकता है। इसमें कोई गंध नहीं होती, ये भी एक वजह है जिसकी वजह से पता नहीं लगाया जा सकता। बहुत कम मात्रा में भी अगर ये कहीं रखा हुआ है तो इससे विस्फोट हो सकता है। सफेद पाउडर बुधवार को विधानसभा के अंदर मिला था। नेता इसको फोरेंसिक जांच में भेजा गया और तब पता चला कि ये दरअसल PETN नाम का विस्फोटक है। बारह जुलाई को मिला था ये सफेद पाउडर। अब इसकी रिपोर्ट आ गई है और ये पता चला है कि ये एक विस्फोटक है। विधानसभा से ये विस्फोटक बरामद किया गया है। बहुत ही शक्तिशाली विस्फोटक है ये। जैसा हम आपको बता रहे हैं कि डॉग स्क्वाड इसकी जांच नहीं कर सकता, मेटल डिटेक्टर में इसके बारे में पता नहीं चल सकता। बहुत कम मात्रा में भी अगर कहीं रखा गया है तो इससे विस्फोट को अंजाम दिया जा सकता है। ऐसे ही ये विधानसभा के अंदर विपक्ष नेता विपक्ष के कुर्सी के पास से मिला था। जब ये मिला तो इसको एक रूटीन जांच के लिए फोरेंसिक लैब भेजा गया, तब पता चला कि ये इतना बड़ा विस्फोटक है। अब सवाल ये है कि ये विधानसभा के अंदर पहुंचा कैसे? सबसे बड़ा सवाल, क्या सुरक्षा इतनी वीक थी, कितनी कमजोर थी कि अंदर एक विस्फोटक पहुंच गया? सुरक्षा के कई स्तर होने के बाद भी ये विस्फोटक सदन के अंदर कैसे पहुंच गया? कौन आया इसको अंदर लेकर? क्या कोई भी किसी भी पदार्थ को लेकर विधानसभा के अंदर जा सकता है? क्या उसकी जांच नहीं होगी? क्या उस समय यह पता लगाने की कोशिश नहीं की गई कि उसके साथ अगर कोई सफेद पाउडर है तो वो क्या है? मेरे साथ मेरे संवाददाता अरविंद चतुर्वेदी जुड़ गए हैं। अरविंद जी, बहुत बड़ी सुरक्षा में सेंध इसको माना जाएगा। ये विस्फोटक अंदर पहुंच कैसे गया और अब इतने दिनों बाद ये बात सामने आ रही है कि ये PETN है?
मैत्री, मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा मामला है बारह तारीख का है और आ, हमारी जो होम सेक्रेटरी से बातचीत हुई है उन्होंने ये स्पष्ट किया है कि जो बम स्क्वाड है जो जांच करता है उस जांच में ये पाया गया कि ये एक सफेद रंग का जो जिसका एक एक पैकेट पाया गया है जिसमें साठ ग्राम पाउडर है और ये क्या है इसकी जानकारी नहीं थी। फॉरेंसिक की जो आज रिपोर्ट आई है उस रिपोर्ट में पता चला है कि ये PETN है जो कि एक जबरदस्त विस्फोटक है। इसका इस्तेमाल बड़े धमाकों के लिए किया जाता है। लेकिन ये भी होम सेक्रेटरी ने कहा कि इस पे डेटोनेटर नहीं पाया गया है। लेकिन मैत्री, जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये है सवाल है कि आखिर ये वहां पहुंचा कैसे। और दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि इनके पास कोई सी सी टी वी फुटेज नहीं है, क्योंकि विधानसभा के अंदर आज की कार्रवाई जब शुरू होती है उसी समय सी सी टी वी कैमरा चालू होता है। और महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह है कि वो वो जो पैकेट था वहां कैसे पहुंचा इसके बारे में पता लगाना अब बेहद मुश्किल है, क्योंकि किस समय वो पहुंचाया गया, किसके द्वारा वो पहुंचाया गया, किसने वहां पे नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी के पास रखा, उसका फुटेज नहीं है। इस बात की पुष्टि होम सेक्रेटरी ने कर दी है। इसमें लगातार कल भी मीटिंग हुई, आज भी मुख्यमंत्री ने दस बजे से मीटिंग बुलाई है। इसमें विपक्ष के नेताओं को भी शामिल किया गया है, बड़े अफसरों को भी शामिल किया गया है। लेकिन बड़ा सवाल यही है कि आखिर इसके लिए जिम्मेदार कौन है, क्योंकि एक बहुत बड़ी लापरवाही है ये।
बिल्कुल, बहुत बड़ी लापरवाही है। आप सीधे चलते हैं, राकेश पांडे मेरे सहयोगी जो न्यूज रूम से जुड़ गए हैं वो आपको विस्तार से बताएंगे कि दरअसल ये PETN होता क्या है। जी राकेश।
मैत्री, देखिए PETN जो है सफेद रंग का पाउडर है जो विस्फोटक है और जो सबसे खास बात है वो ये है कि इसमें स्मेल नहीं होती है, गंधहीन होता है। इस वजह से जो डॉग स्क्वाड वहां पर जाता है वो इसे सूंघ नहीं सकते, जिससे उसको खोजने में थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। मेटल डिटेक्टर से होकर अगर इस पाउडर को यानी इस विस्फोटक को अगर गुजारा जाता है तो मेटल डिटेक्टर इसे डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। यानी अगर मेटल डिटेक्टर सुरक्षा में लगाया गया है या फिर डॉग स्क्वाड है तो इस पाउडर को, इस विस्फोटक को आसानी से वहां से निकाला जा सकता है। और इसके साथ ही जो राहत वाली बात ये थी कि डेटोनेटर की सहायता से इसको विस्फोट किया जा सकता है, लेकिन सिर्फ पाउडर मिला जो PETN है वो सिर्फ मिला था, डेटोनेटर उसके साथ नहीं मिले थे। ये जो जानकारी है, लेकिन ये अपने आप में एक बड़ा विस्फोटक है। आ, आ, काफी गंभीर बात है इसका विधानसभा के अंदर नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी के पास पाया जाना। और जो बड़ी बात है वो ये है कि स्मेल इसमें नहीं होती, गंधहीन होता है, सफेद रंग का ये पाउडर होता है जिसको डेटोनेटर के जरिए आसानी से विस्फोट इसके द्वारा किया जा सकता है।
हम्म बिल्कुल, तो ये आ, कुछ कॉम्बिनेशंस के साथ इसको मिलाकर बहुत बड़े विस्फोट को अंजाम दिया जा सकता है। आप इसके बारे में ऐसे अगर पढ़ेंगे भी खुद तो आपको पता चलेगा कि कितना भयंकर विस्फोटक इसको माना जाता है। कुछ कॉम्बिनेशंस के साथ इसको इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारे इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जिसकी वजह से इसको डिटेक्ट करना बहुत मुश्किल है। मेरे साथ मेरे संवाददाता अरविंद चतुर्वेदी भी जुड़े हुए हैं। अरविंद जी, ये बताइए कि कुछ ये बताइए कि ये कितनी मात्रा में मिला, कहां रखा हुआ था, कैसे इसके बारे में पता चला और कैसे फोरेंसिक, मतलब ये घटनाक्रम क्या था?
मैत्रेयी, मैं आपको बता दूं कि जो ये पदार्थ पाया गया है वो नेता प्रतिपक्ष के कुर्सी के पास में आ, मिला है। आ, होम सेक्रेटरी का ये कहना था कि जब हम चेकिंग करते हैं, अपनी रूटीन चेकिंग के दौरान हमारा जो बम डिस्पोजल स्क्वाड है उसको जब एक पदार्थ मिला तो इस पूरे मामले की उच्च अधिकारियों को सूचना दी गई। आनन फानन में इन लोगों ने बैठक बुलाई और बैठक बुलाने के बाद इसको फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया। जांच में ये पता चला कि ये जो विस्फोटक है वो PETN है, जो कि बहुत ताकतवर होता है। आ, लेकिन आप इसके पीछे मैत्रेयी सोचें कि जिस तरीके से इन्होंने पहले पहले ये पदार्थ पहुंचाया, पहले ये PETN पहुंचाया, बाद में किसी तरीके से डेटोनेटर अगर पहुंचा देते तो आप समझ सकती हैं कि दोनों चीजें जोड़ के कितना बड़ा कितनी बड़ी घटना को अंजाम दिया जा सकता है।
बिल्कुल
निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी लापरवाही है और मैं समझता हूं कि इस पूरे मामले में बड़ी कार्रवाई सरकार की तरफ से की जानी चाहिए।
बिल्कुल, इसके बारे में गहन जांच होनी चाहिए कि दरअसल ये अंदर पहुंचा कैसे, इसके पीछे क्या साजिश हो सकती है। ये सारी चीजें अब धीरे धीरे हो सकता है साफ हो। बैठकों का दौर जो है जारू जारी हो गया है और मुख्यमंत्री इस बड़ी घटना को लेकर बैठक भी कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का ही।